अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to my channel. आज हम अपने किचन में बनाने जा रहे हैं बहुत आसान बनने वाली तोरई की रेसिपी। ये बहुत न्यूट्रिशन फुल भी होती है, हेल्दी भी होती है। तो आप इसे पेशेंट वगैरह को भी दे सकते हैं, घर में बनाएं, बहुत टेस्टी बनती है ये रेसिपी। तो देख लेते हैं आज हम इसे किस तरह से बनाएंगे। इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली हैं आधा किलो तोरइयाँ और मैंने इनको पहले बहुत अच्छी तरह से छीला, उसके बाद अच्छे से वॉश करके इतने बड़े बड़े पीसेस में मैंने इनको गोल गोल कट कर लिया है। ये देखें, तो ये मेरी तैयार हैं। तो चलें बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले क्या करना है, हमें एक कढ़ाई लेनी है और उसमें दो टेबल स्पून के करीब तेल डालकर गर्म कर लेना है। कोई भी कुकिंग ऑयल आप ले सकते हैं, जो भी आप इस्तेमाल करते हैं। तेल के गर्म हो जाने के बाद हम इसमें आधा टीस्पून ज़ीरा डाल देंगे और ज़ीरे के तड़कते ही सबसे पहले हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज। बस अब हम इसको अच्छे से चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे हल्का गोल्डन होने तक। तो यहाँ पर आप देखें मेरी प्याज गोल्डन हो चुकी है। अब मैं इसके अंदर डाल दूँगी तकरीबन आठ से दस थोड़ी सी मोटी मोटी कटी हुई हरी मिर्चें। ये torai ki sabzi ज़्यादा तीखी नहीं बनाई जाती क्योंकि इसके अंदर मिर्चें ज़्यादा खपती नहीं हैं। बाकी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक मिनट अच्छे से भूनेंगे प्याज के साथ, ताकि हरी मिर्चों का पूरा फ्लेवर हमारे ऑयल के अंदर आ जाए। तो इसको भूनने के बाद हम इसमें डाल देंगे एक मीडियम साइज़ का अच्छे से चॉप किया हुआ टमाटर और टमाटर डालते ही हम इसके अंदर नमक भी ऐड कर देंगे और उसके बाद हम इसे अच्छे से भूनेंगे टमाटर के सॉफ्ट होने तक। नमक डालने से टमाटर बहुत जल्दी से टेंडर हो जाता है। तो इसको चला लेंगे हम अच्छे से। तो दोस्तों यहाँ पर टमाटर हमारा तकरीबन सॉफ्ट हो चुका है। बस अब हम इसके अंदर डाल देंगे अपनी तोरइयाँ जो हमने कट करके रखी हुई हैं और उसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे सारे मसाले के साथ, अच्छे से ऊपर नीचे कर लेंगे। तो मैंने पूरे मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर ली हैं तोरइयाँ। अब हम इसके अंदर डालेंगे वन फोर टी स्पून के करीब हल्दी। हल्दी हम ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि सब्ज़ी हमें अपनी ग्रीन ग्रीन ही चाहिए। तो अगर आप हल्दी ऐड नहीं करेंगे तो इसमें हल्की सी ब्लैकनेस आ जाएगी। तो ये हमारी हल्दी इसे कवर कर लेगी और इसमें ग्रीननेस लेकर आएगी। तो यहाँ पर मैंने वन फोर टी स्पून हल्दी ऐड कर दिया। अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करते हुए तकरीबन चार मिनट तक भूनेंगे ताकि तुरैयाँ हमारी हल्की सी सॉफ्ट हो जाएं और हल्दी का कच्चापन ख़त्म हो जाए। तो मैंने इसको चार मिनट भून लिया है। आप देखें इसका कलर भी चेंज हो गया है, ये देखें। अब हमें इसके अंदर ऐड कर देना है एक कप के करीब पानी। मैं अपनी तुरैयों को हल्का सा सिलबला बनाऊंगी क्योंकि इस तरह से बहुत मज़ेदार बनती हैं। अगर आप बिल्कुल भुनी भुनी रखना चाहते हैं तो पानी की क्वांटिटी आप कम कर सकते हैं। और बस हम इसको कवर करके रख देंगे। हमें इसे तब तक पकाना है जब तक तुरैयाँ हमारी पूरी तरह से गल नहीं जाती। तो फ्लेम को लो टू मीडियम कर देंगे और इसको तकरीबन 10 मिनट के लिए अच्छे से कवर कर देंगे। तो दोस्तों 10 मिनट हो चुके हैं हमारी तोरई को पकते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पर।
और ये हमारी अच्छी तरह से गल चुकी हैं। देखिए आप, अब हम इस तरह का एक मैशर ले लेंगे, उसको हल्का हल्का सा मैश कर लेंगे। बहुत ज़्यादा इसका भुर्ता नहीं बनाना है, बस हल्की हल्की से इसे मैश कर लेंगे ताकि ये हमारे शोरबे के साथ मिक्स होती हुई नज़र आए। बस इतनी ही काफ़ी है ये। हमारी तोरई पूरी तरह से तैयार हैं। अब हम फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। इसमें डाल देंगे वन फोर टीस्पून के करीब गरम मसाला पाउडर और थोड़ी सी धनिया पत्ती बारीक कटी हुई डाल देंगे फ्रेशनेस लाने के लिए। तो ये हमारी तोरई तैयार हैं। इसको मिक्स करके हम कर लेते हैं डिश आउट। देखिए अब आप इसकी रंगत देख सकते हैं, माशाल्लाह कितनी बढ़िया लग रही है ये। बहुत टेस्टी रेसिपी होती है ये और ये पेशेंट वगैरह के लिए भी दी जाती है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशन फुल होती है, खाने में भी मज़ेदार होती है और बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होती है। तो आप इस हेल्दी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, इसे इस तरह से एक बार ज़रूर बना के देखें, आपको इंशाल्लाह बहुत पसंद आएगी ये। हल्का सा उसके ऊपर हम हरा धनिया गार्निश कर लेते हैं और बस तैयार है हमारी ये बेहद मज़ेदार torai ki sabzi. दोस्तों मेरी आज की रेसिपी आपको पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाइएगा। मैं फिर हाज़िर होती हूँ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।